नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Divya Astro में। आज मैं आपको ऊबछठ की व्रत कथा सुनाऊंगी। ऊबछठ भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि को मनाई जाती है। इस दिन उपवास करना चाहिए एवं स्त्रियां संध्या के समय सभी मंदिरों में भगवान के भजन करती हैं और चंद्रोदय के समय चंद्रमा को अर्घ देके उनकी पूजा करती है और उसके बाद इस उपवास को खोलते हैं। इस व्रत को चंदन षष्ठी व्रत भी कहा जाता है या चंद्र षष्ठी भी कहा जाता है। तो आइए अब हम सुनते हैं ऊबछठ की व्रत कथा। एक साहूकार था, उसकी एक पत्नी थी। साहूकारनी रजस्वला हुई तो वह सब जगह हाथ लगाती थी और खाना बनाती थी, पानी भी भरती थी और घर का सारा काम कर लेती थी। कुछ दिन बाद उसके एक पुत्र हुआ, उसकी इन्होंने शादी की। शादी के कुछ दिनों बाद ही साहूकार और साहूकारनी की मृत्यु हो गई। मृत्यु के बाद साहूकार तो बैल बना और साहूकारनियां कुतिया बनी। वे दोनों अपने बेटे के घर पर ही पहुंच गए। बेटा बैल से खूब काम लेता था, दिन भर खेत में जोतता और कुएं में पानी निकलवाता। कुतिया उसके घर की रखवाली करती थी। जब उनको वहां एक साल हो गया तो उस लड़के के पिता का श्राद्ध आया। श्राद्ध के दिन खूब पकवान बनाए, उसमें खीर भी बनाई गई। उसी समय एक चील उड़ती हुई आई जिसके मुंह में मरा हुआ सर्प था। वह सर्प उसके मुंह से छूट गया और उस खीर में जाकर गिर गया। यह बात बैठी हुई कुतिया देख रही थी। कुतिया सोचने लगी कि जो कोई इस खीर को खावेगा वह मर जाएगा, तो अब क्या करें। कुतिया ने उस खीर में मुंह दे दिया। जब लड़के की बहू ने देखा कि कुतिया ने उस खीर में मुंह दे दिया है तो वो डंडा लेकर कुतिया के पीछे भागी और उसकी पीठ में एक ऐसा डंडा मारा कि कुतिया की पीठ की हड्डी टूट गई। जब रात हुई तो कुतिया बैल के पास आई और बोली, आज तो तुम्हारा श्राद्ध था, तुम्हें तो खूब भोजन मिला होगा। बैल बोला, मुझे तो आज कुछ भी नहीं मिला, दिन भर खेत में ही काम पर लगा रहा हूँ। कुतिया बोली, आज श्राद्ध की खीर बनाई थी, उसमें चील ने सर्प डाल दिया था। लोगों के मरने से बचाने के लिए मैंने खीर में मुंह दे दिया था, जिससे बहू ने नाराज होकर मेरी पीठ पर ऐसा डंडा मारा कि मेरी पीठ की हड्डी टूट गई। मुझे बहुत दर्द हो रहा है और मुझे ना ही कुछ खाने को मिला। यह सब बात बहू ने सुन ली। उसने कुतिया और बैल की सब बातें अपने पति से कही। तब लड़के ने ज्योतिषियों को बुलाकर पूछा कि मेरे माता पिता किस योनि में हैं? तब ज्योतिषी ने कहा, तुम्हारे यहाँ जो बैल है वो तुम्हारे पिता हैं और तुम्हारे यहाँ जो कुतिया है वह तुम्हारी माँ है। लड़का बोला, इनका उद्धार कैसे हो? पंडितों ने कहा, तुम अपनी कुंवारी लड़की से ऊब छठ का व्रत भादवा बदी छठी छठ को करवा दो, अर्थात भाद्रपद कृष्ण की षष्ठी तिथि को करवाओ। जब वो अर्घ देवेगी तब जहां से पानी गिरे वहां इन्हें खड़ा कर देना, इससे इनकी ये योनि छूट जाएगी। तेरी माँ रजस्वला हुई सब कुछ छूती थी, इसी कारण उनको ये कुत्ते की योनि मिली। साहूकार के लड़के ने अपनी लड़की से व्रत करवाया और चंद्रमा को अर्घ देते समय जो पानी बहकर छत के नाले से गिरा वहां उन दोनों को, बैल और कुत्ते को खड़ा कर दिया। इससे उनके माता पिता दोनों को मोक्ष मिल गया। हे ऊबछठ माता, जैसे उनके माता पिता को मोक्ष दिया गया वैसा ही सबको देना। कहानी के कहने वाले सुनने वाले सबका भला करना।
यदि आपको मेरी ये कथा पसंद आई हो तो आप मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। और यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप साथ के साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें। इसी तरह से व्रत और त्यौहार की जानकारी एवं ज्योतिष से संबंधित व वास्तु से संबंधित जानकारी आपके लिए लाती रहूँगी। धन्यवाद।